अगर कोई हमारे हाथ से हमारी उंगलियां काटने की कोशिश करे या हमारी भुजाओं से हमारी हथेली काटने की कोशिश करे तो किस तरह का कश्ठ होगा आपको? वही कश्ठ पहुँचाया है चाइना ने हमें लदाक पर अपनी लाल्ची नजरें गड़ा के और वहाँ हमारी सीमा का एक एक इंच बचाते हुए हमारे 20 जवान शहीद हो गए है क्या भूल पाएंगे आप उनकी माओं के आंसू, उनकी विद्वाओं की चीखें और उनके बच्चों के दिये बलिदान को क्या ये सोचना ठीक है कि सरहदों पे युद्ध होता है, वो सिर्फ सरकार का होता है, क्या उसमें हमारा कोई योगदान नहीं है क्या हम भूल गए वो बक्च जब महात्मा गांदी जी ने कहा था, अगर अंग्रेजों की रीड तोड़नी है भारत में, तो उनके बनाए हुए हर उत्पादन का वहिशकार करना पड़ेगा तो क्या ये जरूरी नहीं है कि हम भी इस युद में हिस्सा लें क्योंकि लदाख सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा नहीं है, भारत की असमीता का एक बहुत बड़ा हिस्सा है भारत की थेली है, हम उसे किसी तरह से दुश्मनों के उनके गंदे इरादों में सफल नहीं होने दे सकते तो क्या हम लोगों को इसमें हिस्सा नहीं लेना चाहिए कि जो चाइनीज जितनी भी गुड्स हैं, जितने भी उनके प्राड़क्ट्स हैं, जिन भी कॉम्पनीज में उन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ है, उनसे उनको रिटर्न्स आते हैं, रेविन्यू जाते हैं, यह क्या हमारा कर्तव्य नहीं है कि हम अपनी सेनांक और अपने सरकार का साथे तो हमें पतिग्या लेते हैं कि हम आत्म निर्भर बनेंगे और चाइनीज गुड्स को बिल्कुल बॉयकॉट करेंगे और इस युद में हिस्सा लेके भारत को जिताएंगे जैहिंद यह कि दूज छ्यूरश कारेंगे जैहिंद दिर्काराश में आपने ट्सक्राश तो एंपने से कुणेश्य लूज़िए्ट उड़ टेमर आपने सकेकिन सक्षा क्षच था जेए्ट भांगे ज़वें बॉईन दिएमें लुद्सक्राश उसरे इले अंपने प्र दोट एंबन or they have their own ways we see how people have been beaten up in cinema halls when they don't stand up for national anthem I mean you can love your country and also express in your own ways and that does not mean to thump your chest or go out and say things so what do you say about that, about the other side of the debate? well to this, honestly like Prasoon sir said, love is love if you love your partner and you never want that partner's company it's up to you, you can really internalize it but it will never manifest into anything concrete it will never really manifest into a beautiful relationship and nothing will come of it, no partnership it will only be inside of you the constitution is a promise that all of us have made with each other with the motherland, you understand what constitution is, right? it's not a God gifted gift it's not a gift that has fallen from the heaven with the motherland, you understand what constitution is, right? it's not a God gifted gift it's not a gift that has fallen from the heaven if we add another piece of land into this land we make a promise with even those set of people that this is what we ought to protect so that promise needs to be owned it needs to be showed that we own this promise you cannot internalize it it is not something to be internalized and how to tu-full get involved and how to steal